Hello everyone, welcome back to the channel of Adda247 class 9th and 10th। तो बच्चों first of all happy Dussehra to all of you. और आज हम लोग मारेंगे आपके सबसे बड़े दुश्मन को, ऐसा चैप्टर जो सभी बच्चों को सबसे ज्यादा मुश्किल लगता है class 10th के सिलेबस में, यानी सबसे बड़े रावण को। और वो रावण कौन है? ट्रिग्नोमेट्री। ये आप लोगों का मानना है, अगर आप मेरी पर्सनल राय मानेंगे तो सबसे इंटरेस्टिंग चैप्टर है Trigonometry Class 10 सिलेबस का। पर अगर आपको अच्छे से समझाया जाए, आप अगर एक सही अप्रोच फॉलो करके इस चैप्टर को समझते हो, क्वेश्चंस को समझते हो, तो बेटा बहुत ही मजेदार चैप्टर है। तो आज क्या होने वाला है सेशन में, इंपॉर्टेंट Objective क्वेश्चंस, एक एक करके आपको Objective क्वेश्चंस दिखेंगे अभी स्क्रीन पे, और ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको 30 से 40 सेकंड दिया जाएगा हर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, और उसके बाद हम लोग कलेक्टिवली देखेंगे कि इस क्वेश्चन की बेस्ट अप्रोच क्या होगी। तो चलो सेशन को चालू करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। ये रहा आप लोगों के सामने मेरा पहला सवाल, और आपको चैलेंज देता हूं मैं कि इस सवाल को करके दिखाओ 30 सेकंड के अंदर। So your time starts now. आप लोगों के लिए क्वेश्चन मैं एक बार रीड कर देता हूं क्या कह रहा है question. Sine alpha plus cos beta is equal to 2 के बराबर है, तो sine 2 alpha plus beta by 3 किसके बराबर होगा? बहुत ध्यान से देखो, आपको कुछ चीज इसमें दिखेगी, आप कोई चीज इसमें ऑब्जर्व कर पाओगे। अगर आप वो एब्जॉर्ब, ऑब्जर्व कर लेते हो बच्चों, तो आपका इस सवाल का जवाब चुटकियों में आ जाएगा। चलो 30 सेकंड ओवर हो चुके हैं आपके, और अब आप लोग बोर्ड पे ध्यान से देखो और मेरी एक बात को ध्यान से समझो। बेटा जो चीज गिवन है आपको सबसे पहले तो उसको निहारो, उससे आप क्या-क्या चीजें कलेक्ट कर सकते हो वो देखो। बेटा साइन अल्फा कॉस बीटा 2 दिया हुआ है, आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि साइन अल्फा की, साइन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है क्या होती है, 1 होती है। कॉस की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है, आप लोग को पता है ना ये वाली बात, ये भी क्या होती है, 1 होती है। ठीक है, तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू और कॉस की मैक्सिमम वैल्यू 1 होती है, मतलब बेटा ये दोनों 2 के बराबर दिया हुआ है, तो दोनों को दोनों एक्चुअली 1 होंगे। तो दैट मींस आपको इतना सा इसमें पता लगाना था कि भाई साइन अल्फा भी 1 है और कॉस बीटा भी 1 है, तब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। साइन अल्फा 1 है तो बेटा अल्फा की वैल्यू क्या है, 90 डिग्री, बीटा की वैल्यू क्या है, 0 डिग्री। पूछा क्या है, sine 2 alpha plus beta by 3 बताओ, तो भाई sine 2 alpha plus beta by 3 क्या हो जाएगा, 2 into ninety one eighty degree plus 0 divided by 3, that is sine 60।
है ना, साइन 60 डिग्री। अब साइन 60 डिग्री किसके बराबर होगा? ऑप्शन में से मैच कर लो, वैसे कॉस में दिए हुए हैं तो साइन 60 आपको पता है कॉस 30 के बराबर होता है। क्यों? क्योंकि साइन और कॉस कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं, जो आप लोगों ने छोड़ा हुआ है टॉपिक, लेकिन सैंपल पेपर में इससे सवाल आया था, तो मेरे ट्रिग्नोमेट्री के लेक्चर्स जाके देख लेना, क्योंकि मैंने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पढ़ाया है आपको, और आपको शायद बाकी चैनल्स पे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स नहीं पढ़ाया गया है ये बोल के कि सिलेबस डिलीट हो गया है, ये डिलीटेड सिलेबस से है, लेकिन मैंने फिर भी आपको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स पढ़ाया है, तो जरूर जाके देख लेना। अब कॉस 30 ढूंढ लो भाई, कॉस 30 क्या होगा? Cos alpha by three, that is the correct answer is option B. The correct answer of this question is option B. एक क्वेश्चन को, एक रावण को हम लोग समाप्त कर चुके हैं। मैं 10 क्वेश्चंस लेकर आया हूं, क्यों? क्योंकि रावण के सर थे 10, तो एक एक करके हम लोग सारे सर को उड़ाएंगे, ठीक है, सारे सरों को उड़ाएंगे। चलो भाई, ये रहा मेरा नेक्स्ट सवाल, sine theta plus cos theta divided by sine theta minus cos theta 3 दिया हुआ है। इस फॉर्मेट के बहुत सवाल आते हैं, ऑलमोस्ट हर 2 साल में ये सवाल रिपीट होते हैं। Then the value of sine की पावर 4 थीटा माइनस कॉस की पावर 4 थीटा इज, जल्दी से करके बताइए, आपको अभी तक तो स्ट्राइक भी कर गया होगा कि इस क्वेश्चन में क्या करा जाना चाहिए, तो जल्दी से बताओ इसका जवाब क्या होगा। साइन की पावर 4 थीटा माइनस कॉस की पावर 4 थीटा, ध्यान से देखो बेटा क्या आपको दिख रहा है, इसको कैसे ब्रेक करोगे और यूज कैसे करोगे जो गिवन है उसको, जल्दी बताइए। समझ आ रहा है कुछ? कुछ बातें समझ आ रही हैं आपको इसमें? बेटा ध्यान से देखो, साइन की पावर 4 थीटा माइनस कॉस की पावर 4 थीटा है क्या? कुछ भी नहीं है, A square minus B square लगाओ तो A plus B into A minus B हो जाएगा। A plus B into A minus B लगाते ही आपका पता है किस में कन्वर्ट हो जाएगा, sine square theta plus cos square theta multiplied by into sine square theta minus cos square theta, है ना बेटा। ये तो हो गया 1 के बराबर, तो आपको अल्टीमेटली बस इसकी वैल्यू बतानी है, अल्टीमेटली सिर्फ sine square theta minus cos square theta की वैल्यू बतानी है। अब कैसे बताओगे? अब सवाल ये है कि इससे आप यहां तक कैसे पहुंचोगे, बस वही सारा का सारा गेम है। तो ध्यान से सोचो, मैं आप लोगों की तरह सोच रहा हूं, ठीक है, मैं एक स्टूडेंट की तरह सोच रहा हूं। अब मेरे को sine square theta minus cos square theta बनाना है, तो इसको मैं अगर ऊपर नीचे sine theta plus cos theta से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे को देखो डिनोमिनेटर में मिल जाएगा, मेरे को डिनोमिनेटर में sine square theta minus cos square theta मिल जाएगा, न्यूमरेटर में बेटा sine square theta plus cos square theta हो जाएगा, वो 1 हो जाएगा, लेकिन एक 2 साइन थीटा कॉस थीटा रह जाएगा, उसका क्या करूंगा, उसका क्या करूंगा? तो मतलब ये वाली अप्रोच के बाद मेरे को एक डेड एंड मिल रहा है, एक ब्रेक मिल रहा है, है ना। लेकिन बेटा ध्यान से देखो, यहां पे अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं, यहां पे अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं, मतलब इसको ऐसे लिख देता हूं sine theta plus cos theta is equal to three sine theta minus three cos theta. तो बेटा जब इसको आप सॉल्व करोगे, साइन थीटा को साइन थीटा के पास ले जाओ, कॉस थीटा को कॉस थीटा के पास ले जाओ, तो देखो एक बहुत प्यारी सी चीज निकल कर आएगी। वो प्यारी सी चीज क्या है, ये हो जाएगा four cos theta is equal to two sine theta. ये आ गया निकल के। तो बेटा यहां से मेरे को बताओ आपके पास tan थीटा आ जाएगा, tan थीटा आ जाएगा आपके पास किसके बराबर, फोर बाय टू के बराबर, that is tan theta आ गया आपके पास टू के बराबर। ठीक है, तो यहां से बेटा tan थीटा आ गया टू के बराबर। अब बच्चा बच्चा जानता है, बच्चा बच्चा जानता है कि tan थीटा टू है अगर, tan थीटा टू है अगर, तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाओ, tan थीटा मतलब थीटा इसको मान लो, तो बेटा ये हो जाएगा आपका टू, ये हो जाएगा वन, और ये किसके बराबर होगा, टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर के बराबर, है ना, टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर के बराबर। आपने ऐसे क्वेश्चन एनसीईआरटी में बहुत किए होंगे, आप अब इसको टू के के मान के कर लो, तो आपको मतलब अगर सब्जेक्टिव में आता तो वैसे करना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव में आता तो ऐसे कर लो, टू वन, और ये बन जाएगा बेटा क्या, रूट फाइव। क्या बन जाएगा, रूट फाइव। तो अब देखो आपको किसकी वैल्यू बतानी थी, sine square theta minus cos square theta की बेटा। तो साइन थीटा किसके बराबर हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर हो जाएगा, opposite by hypotenuse, that is two by root five का square, that is four by five. और कॉस स्क्वायर थीटा किसके बराबर हो जाएगा, adjacent divided by hypotenuse, that is one by five. तो बेटा sine square theta minus cos square theta four by five minus one by five किसके बराबर होगा, किसके बराबर होगा, थ्री बाय फाइव के बराबर होगा। That is option B is the correct answer है। समझ आ गया कैसे करना है इस क्वेश्चन को, अप्रोच समझ आ गई होगी सबको। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दो सर कलम हो चुके हैं, दो सर हम उड़ा चुके हैं, अब आते हैं तीसरे सर पे। तीसरा head, sec square 70 minus cot square 70 divided by 2 times of cosec square this minus this. आपको बताना है अगर ये 2m के बराबर है तो m की वैल्यू, अब ये कॉम्प्लीमेंट्री पे बेस्ड है, तो जिन बच्चों ने कॉम्प्लीमेंट्री नहीं पढ़ा है आप सबसे दरख्वास्त है, वो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है यार, उसको छोड़ के मत जाओ, चाहे एग्जाम में आए या ना आए। इलेवेंथ में ट्रिग्नोमेट्री ना सर के ऊपर से चली जाएगी अगर कॉम्प्लीमेंट्री के बारे में नहीं समझ के पाओगे, नहीं समझ पाओगे तो। कॉम्प्लीमेंट्री टी रेशियोज के बारे में नहीं समझोगे, उनकी कहानी नहीं दिमाग में जाएगी, तो इलेवेंथ में ट्रिग्नोमेट्री सर के ऊपर से जाएगी। ठीक है, तो इसलिए एटलीस्ट उसकी थ्योरी अच्छे से कवर कर लो। क्वेश्चन जाए ज्यादा क्वेश्चन मत प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन आए तो बना भी सकते हैं, नहीं आए तो ठीक है भाई, आगे के लिए काम आएगा, है ना। अपने पास जब हम मैदान में जाते हैं तो हर वो टूल होना चाहिए जो हमें बचा सके। ठीक है, ऐसे खाली ऐसे नहीं जाना कि हाँ भाई आओ मारो तीर मारो, ये नहीं करना है हम लोगों को।
तो बेटा ध्यान से देखो, आपका ऊपर है sec square 70 minus cot square 20। अब जो जो बच्चे मेरी क्लास में पढ़े हैं ट्रिग्नोमेट्री, उनको मैंने बताया था कि टैन और कॉट क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। क्या होते हैं? कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। टैन और कॉट क्या होते हैं बेटा? कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। इसको मैं दूसरे कलर से लिख देता हूं ताकि आप सब बच्चों को ये विजिबल हो जाए। टैन और कॉट क्या होते हैं बेटा? कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। तो बेटा एक्चुअली जो कॉट 20 है, मैंने क्या बोला था, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है कि अगर कॉट 20 है तो वो टैन 70 के बराबर होगा, टैन 20 है तो वो कॉट 70 के बराबर होगा। मतलब दोनों के इंटरनल एंगल्स का जब 90 डिग्री के बराबर सम होता है तो उस स्पेसिफिक एंगल्स पे ये दोनों के दोनों टी रेशियोज इक्वल होंगे। मतलब बेटा इन शॉर्ट इसका मतलब क्या है, दोबारा से समझा देता हूं जिन बच्चों ने मेरी क्लास नहीं अटेंड करी है। मतलब जो टैन थीटा होता है, जो टैन थीटा होता है वो एक्चुअली किसके बराबर होता है, वो एक्चुअली होता है कॉट ऑफ 90 माइनस थीटा के बराबर, ठीक है। तो बेटा आप देखो यहां पे 20 बनाना है तो उसको 70 रखोगे तो मतलब ये आएगा tan 70 के बराबर। तो ऊपर वाली चीज क्या बन जाएगी, sec square 70 minus tan square 70, और नीचे क्या बनेगा बेटा, नीचे बनेगा डिवाइडेड बाय 2, अंदर आएगा देखो cosec square 59, ये दोबारा tan को अब कॉट में कन्वर्ट कर दो अंदर, तो ये बन जाएगा cosec square 59। अब बेटा 31 है tan, तो कॉट किसके बराबर होगा, 90 माइनस 31 वाले में कॉट आएगा, तो ये आएगा माइनस कॉट स्क्वायर 59, ठीक है, कॉट स्क्वायर 59। बेटा आपको पता होना चाहिए sec square theta minus tan square theta ये किसके बराबर होता है, ऊपर आ जाएगा 1 डिवाइडेड बाय 2, ये अंदर भी cosec square theta minus cot square theta मिल गया, क्वेश्चन ही ऐसे फॉर्म्ड है, तो 1 1 by two is equal to two by m. तो यहां से जब आप निकालोगे बेटा तो m की वैल्यू आपकी क्या आ रही है, 4 के बराबर आ रही है। तो 4 दिख रहा है कहीं ऑप्शन में, ऑप्शन सी में दिख रहा है भाई, तो option C is the correct answer. मजा आया। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के एग्जाम में दिख जाएगा तो बंटाधार हो जाएगा सबका, इसलिए मेरी दरख्वास्त मान लो और कॉम्प्लीमेंट्री टी रेशियोज को पढ़ लो, ठीक है। मेरा ही लेक्चर देख लो, माइंड में आपका सब क्लियर हो जाएंगे, सारे फंडेस क्लियर हो जाएंगे। चलो भाई, कितने सर उड़ा दिए, 3 सर उड़ा दिए है ना। अब बारी है चौथे सर की। चलो फोर्थ हेड, हेडशॉट मारेंगे इस पे, है ना। हम सारे के सारे क्या करेंगे, हेडशॉट मारेंगे। पबजी के तो फैंस हो गए आप सबके सब, तो हेडशॉट मारेंगे। क्या कह रहा है, ABCD is a rectangle of which AC is a diagonal, ठीक है। ABCD एक रेक्टेंगल है बच्चों, ऐसे, ABCD is a rectangle of which AC is a diagonal. The value of tan square CAD, tan square CAD, CAD, इसको मान लो अल्फा, ठीक है, tan square CAD plus one times of sin square BAC, BAC कहाँ है बेटा, ये रहा बीटा, ठीक है। तो इसको मैं ना अल्फा और बीटा की फॉर्मेट में लिख रहा हूं, आपसे पूछा गया है एक्चुअली कि tan square alpha plus one times of sine square beta की वैल्यू बता दो, ठीक है, यही पूछा गया है ना, बीएसी को ही मैंने बीटा माना ना। हाँ, अब बताओ कौन सा ऑप्शन से आपको मतलब कुछ स्ट्राइक कर रहा है, कुछ भी आपको स्ट्राइक कर रहा है यहाँ पे। बेटा मेरे को एक बात बताओ, एक्चुअली जो tan स्क्वायर अल्फा होगा यहाँ पे, जो tan स्क्वायर अल्फा होगा, ये वाला एंगल 90 डिग्री होता है ना, तो tan स्क्वायर अल्फा जो होगा वो C D square divided by A D square के बराबर आएगा। डाल दो भाई, C D square divided by A D square plus one. बेटा साइन स्क्वायर बीटा किसके बराबर आएगा, ये रहा, ये रहा परपेंडिकुलर, तो साइन बीटा हो जाएगा सामने वाला divided by hypotenuse, that is BC का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एसी का स्क्वायर। समझ आया? बीसी का स्क्वायर, बीसी का square divided by what, AC का स्क्वायर, ठीक है। अब बेटा इस वाले ब्रैकेट को जब मैं और इस पे करूंगा तो C D square plus A D square हो जाएगा। C D square plus A D square जब आप इस वाले ट्रायंगल में देखोगे तो पाइथागोरस समझ आएगी किसके बराबर आएगा, वो ए सी स्क्वायर के बराबर आएगा, ठीक है। तो ऊपर हो जाएगा यहाँ पे ए सी का स्क्वायर, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं पहला वाला ब्रैकेट क्या बनेगा, ए सी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे आएगा ए डी का स्क्वायर, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय बेटा क्या आएगा, बी सी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय नीचे क्या आ रहा है दोबारा, नीचे क्या आ रहा है, एसी का स्क्वायर है ना, बीसी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एसी का स्क्वायर, तो ये होगा बीसी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एसी का स्क्वायर। थोड़ा यार जगह कम है तो आप लोग समझ जाना, ठीक है। तो यहां पे बनेगा बीसी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एसी का स्क्वायर। अब बेटा इससे ये हो गया कैंसिल, तो बचा क्या, बीसी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एडी का स्क्वायर, बीसी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय एडी का स्क्वायर। और मेरे को एक बात बताओ, ये दोनों की दोनों अपोजिट साइड्स हैं रेक्टेंगल की, तो इक्वल होंगी, मतलब ये दोनों इक्वल हैं बीसी और एडी, तो वन डिवाइडेड बाय वन का स्क्वायर, तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, वन के बराबर। Hence the correct answer is option C. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अलग टाइप का क्वेश्चन है, इसलिए मैं आप लोगों को ये क्वेश्चन सॉल्व करवाना चाहता था। तो चार क्वेश्चंस समाप्त, चार पे हमने मार दिया है हेडशॉट। अब है पांचवें क्वेश्चन की बारी कि भाई tan theta plus cot theta five दिया हुआ है, तो बच्चों tan square theta plus cot square theta की वैल्यू बता दो। फटाफट से ट्राई करिए, 30 सेकंड का टाइम दिया जाएगा आपको। 30 सेकंड के बाद हम लोग मिलके देखेंगे इस क्वेश्चन की अप्रोच क्या होगी। जल्दी से बताइए।
अब ऐसे क्वेश्चंस आप लोग बहुत कर चुके हो, पता है, बहुत कर चुके हो। आप लोगों को अभी मैंने इस क्वेश्चन को दो तरीके से समझाऊंगा, तो आप फटाफट से इस क्वेश्चन को ना पकड़ भी लोगे कि अच्छा सर ऐसे वाले फॉर्मेट में अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री मर्ज कर जाती है। बहुत ध्यान से देखना बेटा जो मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं। tan थीटा कॉट थीटा एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं ना, तो एक्चुअली पता है ऐसे क्वेश्चंस देखे आपने कभी कि x plus x is equal to five दिया हुआ है और आपसे पूछा है कि x square plus one by x square की वैल्यू बताओ। एल्जेब्रा में ऐस-, आ-, आपने ऐसे क्वेश्चन बहुत किए होंगे, अगर आपने मेरे लेक्चर्स अटेंड किए हैं तो मैंने तो ऐसे क्वेश्चन बहुत करवाए हैं आपको। तो इन शॉर्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है, x को tan थीटा बोल दिया इन्होंने, तो ऑब्वियस सी बात है one by x cot theta हो जाएगा। तो बेटा कुछ मत करो, दोनों साइड का स्क्वायर ले लो। तो जब स्क्वायर करोगे तो tan square theta plus cot square theta plus क्या आएगा, two times of tan theta cot theta is equal to what, 25, 5 का स्क्वायर 25। इसकी वैल्यू हमें पता करनी है तो इसको पुट कर दो ए, तो ए हो गया प्लस टू, ये कट के वन हो जाएंगे, tan थीटा और कॉट थीटा रेसिप्रोकल होता है तो tan theta into cot theta one हो जाता है, तो ए की वैल्यू आ जाएगी 25 minus two that is equal to 23। तो आपका इसका करेक्ट आंसर क्या है बच्चों, 23। द क्वेश्चन इज खत्म है, क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन की कहानी खत्म। ठीक है, आगे बढ़े, चलो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, r sine theta seven by two के बराबर है, r cos theta इसके बराबर है, तो r की वैल्यू क्या होगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है from board point of view, very very important. ऐसे क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, इस बारी भी पूछा जा सकता है, क्या पता है एज इट इज हूबहू सेम क्वेश्चन आपको दिख जाए तो फटाफट से इसको भी हेडशॉट के साथ आप उड़ा दो, हेडशॉट मारो और उड़ा दो। आपको पैटर्न ऑब्जर्व करना है तो समझ आ जाएंगी चीजें, वैसे समझ आ जाएंगी वैसे चीजें। आर की वैल्यू बतानी है, आर और थीटा गिवन है, क्या दिया हुआ है बेटा, आर साइन थीटा दिया हुआ है। ऐसे क्वेश्चंस आप ना इलेवेंथ में जाके बहुत करोगे, उसको पैरामेट्रिक इक्वेशन बोलते हैं, है ना। पैरामेट्रिक इक्वेशंस वाले क्वेश्चन बहुत करोगे ना तो ये सब क्वेश्चन लगेगा यार ये सब तो इतना ईजी हुआ करता था, हम लोग उस टाइम पे इन क्वेश्चन से डरते थे। तो बस टाइम टाइम की बात है बेटा, थोड़ा सा बड़े हो जाओगे तो ये टेंथ क्लास इतनी इजी लगने लगेगी ना। तो बेटा देखो, इसको स्क्वायर कर दो दोनों साइड्स पे, इसको भी स्क्वायर कर दो। जो, जो पहले वाले इक्वेशन को जब मैं स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करूंगा, squaring both sides S B S का मतलब होता है स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो बेटा आएगा r square sine square theta is equal to forty nine by four, ठीक है। और बेटा जब मैं इसको करूंगा S B S squaring both sides, तो आएगा r square cos square theta Is equal to what? 7 into 7 49, 49 into 3 147 divided by 4। ठीक है, 49 इंटू 3 क्या हो जाता है बेटा? 147 और नीचे आएगा दोबारा 4। ठीक है, अब ध्यान से देखो भाई, r square sine square theta की वैल्यू मिल गई, r square cos square theta की वैल्यू मिल गई। अगर इन दोनों को ऐड कर देता हूं तो आर स्क्वायर कॉमन दिख रहा होगा, अंदर sine square theta plus cos square theta 1 बन जाएगा, तो मतलब थीटा एलिमिनेट हो जाएगा जो मेरे को करना था आर की वैल्यू। क्यों करा है मैंने squaring both sides? To actually eliminate the theta. ठीक है, तो जब इन दोनों को मैं ऐड करूंगा, जब इन दोनों को ऐड किया जाएगा बच्चों, तो एक्चुअली बचेगा क्या? आर स्क्वायर अंदर आएगा sine square plus cos square theta, तो वो 1 बन जाएगा, is equal to 49 plus 147 कितना होता है? पहले 50 जोड़ दो फिर एक घटा दो, तो मतलब 197, फिर एक घटा दो 196, 196 डिवाइडेड बाय 4। ठीक है, 196 डिवाइडेड बाय 4, और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो एक्चुअली जब रूट लोगे तो ये है 16 का स्क्वायर, ये है 2 का स्क्वायर, तो 16 बाय 2 आ जाएगा, तो आंसर इसका हो जाएगा आपका 16 बाय 2 आ जाएगा, तो आंसर इसका 8 हो जाएगा। लेकिन 8 ऑप्शन में नहीं है, मतलब कुछ गड़बड़ी हम लोगों ने करी है, एक बारी चेक कर लेते हैं दोबारा से। 4 चौके 16, 3 6 है ना, 4 चौके 16 और 3 6, 3 6 होता है 9, तो ये हो जाएगा 49। बेटा 7 आएगा, गलती कर दी हम लोगों ने, तो ये आएगा एक्चुअली 4 7 है ना, 4 4 9, तो ये जाएगा कितने में? 49 में, ये जाएगा 49 में। तो r का स्क्वायर की वैल्यू 49 आ रही है, तो r की वैल्यू कितनी आएगी बच्चा? r की वैल्यू आएगी 7 के बराबर। Hence the correct answer is D. 7 आ रहा है, 8 नहीं आ रहा, यहां पे मैंने गलत डिवाइड कर दिया था, तो आंसर आएगा आपका 7 के बराबर। ठीक है, निकाल लिया सभी बच्चों ने। चलो अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि sine theta minus two sine cube theta divided by two cos cube theta minus cos theta किसके बराबर होगा? बेहद ही आसान सवाल है, एक नंबर में आपसे पूछा जा सकता है, तो फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो और बताओ क्या आंसर आएगा। बताओ, जल्दी बताओ। चलो लेट्स सी क्या अप्रोच लग सकती है इस क्वेश्चन में। बेटा ऊपर सबसे पहले तो साइन थीटा की भरमार दिख रही है, तो साइन थीटा ले लो कॉमन। ठीक है, अंदर क्या बचेगा बेटा? 1 minus two sine square theta. ठीक है, नीचे बेटा कॉस थीटा की भरमार लग रही है तो कॉस थीटा ले लो कॉमन, अंदर क्या बचेगा? Two cos square theta minus one.
Two cos square theta minus one. बेटा ध्यान से देखो जरा, two cos square theta minus one को ये नकाब पहन के बैठा है, इसका नकाब उतारो पहले। नकाब कैसे उठा लोगे? कॉस स्क्वायर थीटा को साइन स्क्वायर थीटा में कन्वर्ट कर दो। कैसे कर सकते हो? One minus sine square theta put करके, ठीक है। तो बेटा ये किसके बराबर आएगा? Two minus two sine square theta minus one. तो एक्चुअली ये one minus two sine square theta नहीं आएगा। देखो नकाब पहन के बैठा था लेकिन है वही जो डिनो जो न्यूमरेटर में भी है, है वही जो न्यूमरेटर में भी है, मतलब एक्चुअली ये दोनों के दोनों इक्वल हैं। तो दो वैल्यू आएगी वो sine theta divided by cos theta के वैल्यू के इक्वल आएगी। That means आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। आपका करेक्ट आंसर क्या है बेटा? Option C. समझ आया कितना आसान सवाल था, लग मुश्किल रहा था लेकिन एक्चुअली बस यहाँ पे डिनोमिनेटर में ये एक मास्क पहन के बैठा हुआ था, उस मास्क को हमने निकाल दिया और उस पर मारा सीधा हेडशॉट। ठीक है, तो अब देख लेते हैं भाई कितने सर हम लोग कुर्बान कर चुके हैं, कितने सर हम लोग उड़ा चुके हैं, एक एक करके देखते हैं। यहां से चालू हुई थी एक दो तीन चार पांच छह सात, सात सर हम सात क्वेश्चंस को हम लोग तबाह कर चुके हैं। लास्ट के तीन क्वेश्चंस के लिए क्या आप रेडी हो? Are you guys ready for the next three questions? तो नेक्स्ट थ्री क्वेश्चंस देखने से पहले जो भी बच्चे बिना लाइक करे देख रहे हैं लाइक कर लो, और जो भी बच्चे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लो, जाके पुरानी वीडियोस देखो, इनकी थ्योरीज मैंने माइंड मैप के थ्रू बहुत बेहतरीन तरीके से कवर करी है, तो जाके जरूर देख लो उन सेशंस को, प्लेलिस्ट बन रखी है, go and binge watch like you binge watch Netflix. चलिए भाई बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बता दीजिए सारे के सारे बच्चे कि इसका आंसर क्या होगा, इसका जवाब क्या आएगा। The value of cos one degree, cos two degree, cos three degree, जाते जाते cos 179 तक जा रहा हूं। अरे भाई साहब ये कौन कौन सी डिग्रीज आ गई सर, मैंने तो ये पढ़ी ही नहीं है, कैसा question out of syllabus question लेकर आ गए हो। लेकिन ध्यान से सोचो बेटा, ध्यान से सोचो, आंसर छुपा हुआ है लेकिन मिल जाएगा ऐसे चुटकियों में अगर थोड़ी सी विजुअलाइजेशन अच्छी करते हो। मैंने आपको हमेशा बोला है और दोबारा बोलूंगा, maths is all about visualization. Visualization, आप कैसे दिमाग में क्वेश्चन को बिठाते हो, उसको देख के आप क्या विजुअलाइज करते हो, क्या अप्रोच आती है, उस पर डिपेंड करता है आपकी मैथ स्ट्रांग है, आपकी मैथ स्ट्रांग नहीं है, आप भागते हो मैथ से या फिर नहीं। ठीक है, तो बेटा ध्यान से देखो यार, जब चलना चालू करोगे cos one, cos two, cos three, cos four, तो बेटा बीच में एक जगह एक प्राणी आएगा। एक प्राणी का नाम क्या है? वो प्राणी मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, क्योंकि वही प्राणी इस क्वेश्चन में मेरे को बता रहा है कि भाई कुछ भी हो क्या करना है, तेरा दोस्त बैठा है ना, तेरा भाई बैठा है ना, तो तेरे को किस बात की टेंशन है। और वो हमारा भाई क्या है बेटा? Cos 90 degree.
ये है हमारा फ्रेंड, बाकी सब है हमारे दुश्मन। तो भाई मेरे लाखों दुश्मन के अंदर अगर एक अच्छा दोस्त भी बैठा है तो मेरे को पता है वो मेरे को बचा लेगा। कॉस 90 बेटा किसके बराबर होता है? जीरो के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? जीरो के बराबर होता है। भाई कुछ भी रख दो, ब्रह्मांड में से लाके यहाँ पे कुछ भी रख दो तो जीरो इंटू समथिंग तो हमेशा जीरो ही रहेगा ना। तो मेरे को मतलब ही नहीं है, मेरे को मतलब ही नहीं है मेरे दुश्मनों से, मेरे को मतलब है सिर्फ मेरे दोस्त से। तो एक्चुअली इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? जीरो के बराबर हो जाएगा, क्योंकि कॉस 90 दिख गया, कॉस 90 तो भाई मेरे को तो फील आ गई देखते ही जीरो। तो पूरे सारे के सारे नंबर्स जो भी हैं, सारे के सारे जो भी आपको यहाँ पे दे रखे हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स दे रखे हैं, आपको फर्क ही नहीं पड़ता उन लोगों से। आपको कॉस 90 दिख गया, वो जीरो के बराबर है, तो पूरी की पूरी इक्वेशन जीरो के बराबर हो जाएगी। चलो आठवां क्वेश्चन भी खत्म, समाप्त। आगे बढ़ते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। फटाफट से बेटा इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दो और बताओ क्या आंसर आएगा। If theta be an actual angle and 7 sin square theta plus 3 cos square theta is equal to 4, then the value of tan theta is। आराम से करो, इसमें थोड़ा सा कन्वेंशनल अप्रोच लगेगा, इसमें कोई ट्रिक व्रिक लगाने की कोशिश नहीं करो, आराम से कन्वेंशनली इसको सॉल्व करो और मुझे बताओ कौन सा आंसर सही आएगा, जल्दी से बताओ। और बेटा आप लोगों के लिए छुट्टी वाले दिन पे भी वीडियोस आ रहे हैं, तो आप लोगों का बनता है इस वीडियो को शेयर करना, ठीक है। शेयर करो जितना ज़्यादा पॉसिबल हो, क्योंकि ये ट्रिग्नोमेट्री के वैसे सवाल हैं जो आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो अपने दोस्तों का भी भला करो, उनको बोलो भाई ये 10 क्वेश्चन ज़रूर देख ले, गगन सर ने बोला ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं, मतलब डेफिनेटली आ सकते हैं। तो फटाफट से अपने दोस्तों को शेयर कर देना और फिर उनको भी इन 10 क्वेश्चंस का फायदा उठाने देना, ठीक है। चालू हो गए सबके हाथ चलने, सबका पेन चल रहा है। तो बेटा कैसे चल रहा होगा, आप क्या अप्रोच लगा रहे होगे, जरा भाई देखते हैं क्या अप्रोच लगा रहे होंगे सारे के सारे बालक। Seven sine square theta plus three cos square theta दिया हुआ है फोर के बराबर। तो सबसे पहले तो ना एक एंगल में कन्वर्ट कर लो, एक टी रेशियोज में कन्वर्ट कर लो, सिर्फ एक टी रेशियो में कन्वर्ट कर लो, वहां से tan theta की वैल्यू पता चल जाएगी। तो कैसे करोगे, seven sine square theta plus three times of one minus sine square theta is equal to four. Seven minus three किसके बराबर आ गया बेटा, four sine square theta plus three is equal to किसके बराबर आया, फोर के बराबर आया। यहां से जब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूं अपनी कहानी, तो मेरी कहानी आती है, मेरी कहानी आती है बेटा फोर साइन स्क्वायर थीटा वन के बराबर आएगा, तो साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर हो जाएगा, वन बाय टू के बराबर हो जाएगा ना, वन बाय फोर के बराबर हो जाएगा, I am sorry.
Sine square theta किसके बराबर आएगा? वो गया वन, वन बाय फोर के बराबर हो जाएगा। ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा अगर वन बाय फोर के बराबर आ गया तो बालकों साइन थीटा किसके बराबर आएगा? जल्दी बताओ, साइन थीटा किसके बराबर आएगा? वन बाय टू के बराबर आएगा। देखा देखा लग रहा है, फील आ रही है, कुछ यादें ताजा हो रही हैं सबकी। तो बेटा साइन थीटा वन बाय टू किसके बराबर होता है? जब थीटा हमारा किसके बराबर हो भाई? तीस डिग्री के बराबर हो। तो गल बन गई, गल बन गई हुण। अब क्या करोगे बेटा, tan थर्टी की वैल्यू पूछ रहा है बस वो। tan थर्टी की वैल्यू बच्चा बच्चा बता सकता है, दूर गांव में बैठा बच्चा बच्चा tan थर्टी की वैल्यू बता सकता है। आंखें बंद करके ऑप्शन मार दो बी को टिक, क्योंकि tan theta, tan thirty degree की वैल्यू क्या होती है? वन बाय रूट थ्री होती है। tan फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, tan सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री होती है। चलो लास्ट सवाल आज का, और इसके बाद ट्रिग्नोमेट्री से कोई भी बच्चा खौफ नहीं खाएगा, क्योंकि वो सारे टाइप के क्वेश्चंस आपको ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में मैंने करा दिए हैं जो आपको आने चाहिए। एक sec theta plus tan theta और cosec theta minus cot theta वाला फॉर्मेट होता है, लेकिन वो मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में इतना ज़्यादा कराया है कि मैंने आज उसका क्वेश्चन नहीं लिया है, लेकिन वो one of the important questions होते हैं। ठीक है, तो वैसे क्वेश्चंस भी आपको जरूर प्रैक्टिस करने हैं। तो tan थीटा की वैल्यू वन दी गई है भाई साहब, तो आपको बताना है eight sine theta plus five cos theta divided by sine cube theta minus two cos cube theta plus seven cos theta किसके बराबर होगा, किसके बराबर होगा। बच्चों वाला सवाल है जी, बच्चों वाला सवाल है। अगर सीधा आपको दे दिया गया है कुछ तो यहां से इंफॉर्मेशन निकालो ना। क्या इंफॉर्मेशन आएगी कि थीटा 45 डिग्री के बराबर है भाई साहब। थीटा किसके बराबर है भाई साहब? 45 डिग्री के बराबर है। तो डाल दो भाई 8 साइन 45। साइन 45 क्या होता है? 1 by root two, that is eight, that is eight into one by root two plus five into one by root two, ठीक है, cos 45 divided by, divided by sine cube theta. Sine cube theta बेटा मतलब वन बाय रूट टू का क्यूब, वन बाय रूट टू का क्यूब क्या होगा? One by two into one by root two, तो हो जाएगा बेटा one by two root two actually. ठीक है, one by two root two minus two times of cos cube theta क्या होगा? अगेन वन बाय रूट टू का क्यूब, तो मतलब वन बाय में two root two into one by में टू रूट टू, और फिर क्या बचेगा? प्लस सेवन into one by root two. चलो भाई अब फटाफट से करते रहो सॉल्व और मेरे को बताओ क्या आएगा। ऊपर बनेगा एट बाय में root two plus five by में रूट टू, तो ऊपर क्या बन जाएगा, सीधा सीधा बन जाएगा भाई थर्टीन बाय में रूट टू। ठीक है, तो सीधा सीधा ये क्या बनेगा, न्यूमरेटर में तो बन जाएगा थर्टीन बाय में रूट टू। अब बात करते हैं डिनोमिनेटर की, डिनोमिनेटर में क्या बनेगा, one by two root two, यहां से ये कट जाएगा। ठीक है, तो नीचे बनेगा वन बाय में टू रूट टू, फिर आएगा माइनस वन बाय में रूट टू, और फिर आएगा बेटा प्लस सेवन बाय में रूट टू। ठीक है, यही कहानी आएगी सबकी सब, सिर्फ यही आएगी कहानी। अब बेटा जब आप नीचे एलसीएम लोगे तो ऊपर वाले को तो ऐसे ही रहने दो, नीचे वाले को जब एलसीएम लोगे तो आपका एलसीएम आएगा टू रूट टू, तो ऊपर बचेगा वन माइनस टू, फिर आएगा plus two into seven plus fourteen divided by what, two root two, और ऊपर क्या बचा हमारा थर्टीन बाय रूट टू। ठीक है, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो गया और यहाँ पे बचा तेरह, तो तेरह से तेरह भी कैंसिल हो गया भाई साहब, तो ऊपर आ जाएगा टू, ऊपर आ जाएगा सिर्फ और सिर्फ टू बचेगा, तेरह से तेरह कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ ये टू बच के ऊपर आ जाएगा, तो यहां पर इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए। कैलकुलेशन में गलती मत करना, दोबारा क्रॉस चेक भी कर लेना, इसका आंसर आएगा टू। ठीक है, सारी चीजें कट जा रही है एंड में आके, सारी चीजें खत्म हो जा रही हैं। तो भाई आप लोगों को दशहरा पे बहुत अच्छा गिफ्ट मिल गया है। ट्रिग्नोमेट्री के दस ऐसे बेहतरीन क्वेश्चंस, Objective क्वेश्चंस आपको कराए गए हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। अब इसके बाद आपको केस बेस्ड वाले और एजर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस चाहिए स्पेशली इस चैप्टर के, तो मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना, आपकी फरमाइश पूरी कर दी जाएगी। ठीक है, तो दस क्वेश्चंस को हम लोगों ने उड़ा दिया है फ्रॉम स्नाइपर। तो आज की कहानी को बेटा सिर्फ इतना ही रखते हैं, जल्दी आप लोगों से मिलूंगा एक और इंपॉर्टेंट और अच्छे सेशन के साथ। Till then take care and keep learning बच्चों।